20,000 की Best Projector वीडियो में बहुत सारे लोगों ने Wzatco Alpha X के बारे में पूछा है और आप पूछो हम बताए नहीं, ऐसा होता नहीं है। हम आपके लिए लाए हैं Wzatco Alpha X Review. साथ ही साथ हम इसके कंपेटिटर से भी आपको कंपेयर कराएंगे, क्या इसको खरीदना चाहिए, खरीदना चाहिए तो किस प्राइस में खरीदना चाहिए और इससे बेस्ट परफॉर्मेंस किस प्रोजेक्टर में आपको देखने को मिलता है। सो शुरू से शुरू करता है। अगर आपको नहीं पता, Wzatco and Binbo same company के प्रोडक्ट है। इनका Alpha X model 17 to 18,000 में आराम से आपको देखने को मिल जाएगा। 1080p native resolution है, 4K HDR और HLG को सपोर्ट करता है। 300 इंचेस की बड़ी स्क्रीन मिलती है, जो कि इसके कंपेटिटर में ईगेट O9 Zen में भी ऑलमोस्ट सिमिलर स्क्रीन मिलती है। 9000 की ल्यूमेन ब्राइटनेस है, 110% का NTSC white colour ratio आपको मिल जाता है और 30,000 आवर्स की लैंप लाइफ है। 7000 रेस टू 1 कॉन्ट्रास्ट रेशियो है, जो कि इस रेंज में आपको आराम से देखने को मिल जाता है। एंड्रॉइड 9 कंपेटेबल है, दो जीबी रैम है, बत्तीस जीबी स्टोरेज है और बिल्ट इन क्वाड कोर सीपीयू है। अब डिफरेंस वाली बात है, इसमें 10 वोट का हाईफाई स्टेरियो स्पीकर मिल जाता है। इसी बजट में आपको ईगेट O9 Zen मिलता है, जिसमें 5 वोट का स्पीकर मिलता है। डिजिटल जूम, 4D की स्टोन जैसे मल्टीपल फीचर मिल जाते हैं। Auto focus, tilt, multiple connectivity के लिए wifi 6, dual band wifi, USB के 2 पोर्ट, HDMI का एक पोर्ट, ऑडियो वीडियो का एक पोर्ट आपको मिल जाता है। आराम से अपना साउंड बार भी कनेक्ट कर सकते हो, HDMI USB के थ्रू मल्टीपल चीजें भी कनेक्ट कर सकते हो। इसी का एक और मॉडल आता है Wzatco Alpha X with FTH। FTH का मतलब उसमें फायर टीवी स्टिक आपको देखने को मिलती है, उससे आपको एडवांटेज मिलता है, जो कि मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। बट वो मॉडल है जो 2000 रुपए महंगा आपको मिलेगा। फायर स्टिक अलग से लोगे तो 3000 रुपए की पड़ेगी, तो वैल्यू फॉर मनी पड़ जाता है। अब आती है मुद्दे की बात कि ये कितना वैल्यू फॉर मनी है। देखो, स्क्रीन साइज, कॉन्ट्रास्ट, ब्राइटनेस जिस प्रोजेक्टर में मिलती है ना, वो सिमिलर आपको ईगेट ओ नाइन जेन में देखने को मिल जाएगी। इसमें 10 वोट का स्पीकर है जो कि थोड़ा ज्यादा पावरफुल है। अब इसमें सबसे अच्छी चीज है, ये फुली ऑटोमेटिक प्रोजेक्टर है। इसका मतलब क्या हुआ, आपने अपने प्रोजेक्टर को स्क्रीन पे एडजस्ट करा, उसके बाद जितनी ब्राइटनेस, क्या करेक्शन करना है वो अपने हिसाब से एडजस्ट कर देगा। मतलब आपको मैनुअली चीजें नहीं करनी पड़ेंगी। तो अगर आप बिगिनर भी हो, पहली बार भी प्रोजेक्टर को ले रहे हो, तो आपके लिए ये एक्सपीरियंस अच्छा होगा। One of the best brightness मिल जाती है 20,000 के बजट में, 9000 ल्यूमेन की मल्टीपल कनेक्टिविटी ऑप्शन है। कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं मिलेगा जो आपको मिस होता है इस बजट में। और इसमें गेमिंग भी आप तगड़ी कर सकते हो किसी भी पोर्ट के थ्रू। जो इसका मेजर कौन है कि इसमें जो फीचर्स है वो ऑलमोस्ट सारे के सारे बाकी सब में मिल जाते हैं इस रेंज के प्रोजेक्टर्स में। साउंड 10 वॉट की है बट उतनी ज्यादा लाउड नहीं है, तो अगर आपको थिएटर जैसा एक्सपीरियंस चाहिए then आपको डेफिनेटली एक अच्छा home theater या साउंड बार लगाना ही पड़ेगा। अब सुनो, कुछ क्वेश्चंस आते हैं। अगर नेटफ्लिक्स वगैरह को नॉर्मल ही चलाओगे ना नॉर्मल प्रोजेक्टर में, तो 480p चलेगा इस प्रोजेक्टर में और बाकी किसी भी प्रोजेक्टर में। बट जब आप फायर स्टिक के थ्रू चलाते हो तो वो 1080p resolution में चलेगा, तो ये आपको एडवांटेज एक देखने को मिल जाता है। सेकेंडरी, जब फायर स्टिक वाला मॉडल लेते हो तो 2000 रुपए महंगा पड़ता है, जबकि फायर स्टिक अलग से लोगे 3000 रुपए में पड़ती है, तो आपको 1000 रुपए वहां पे बच जाता है। इसी रेंज में पड़ता है ईगेट का ओ नाइन जेन। उसमें मल्टीपल फीचर मिल जाते हैं, जैसे वो अपनी हाइट को अपने आप ऑटोमेटिकली एडजस्ट कर सकता है, कॉन्ट्रास्ट रेशियो उसका ज्यादा है, वो much popular and reputed brand है इस बजट में, प्राइस रेंज ऑलमोस्ट सिमिलर है। सो अगर आपको मिल रहा है Wzatco Alpha X 16 to 17,000 के बजट में और प्राइस डिफरेंट ईगेट ओ नाइन जेन में तकरीबन दो तीन हजार रुपए का, then definitely Wzatco Alpha X बहुत अच्छी डील है। बट अगर इसी रेंज में ईगेट ओ नाइन जेन आपको मिल सकता है सेम प्राइस में और इवन पांच सौ हजार रुपए का डिफरेंस है, then I will suggest you Go with E Gate O nine Zen. Features almost similar है, बट छोटे छोटे डिफरेंस आपको देखने को मिल जाते हैं जो कि E Gate O nine Zen को ज्यादा अच्छी चॉइस बनाते हैं। Otherwise Wzatco Alpha X one of the best projector है जो कि इस बजट में आपको कंसीडर करना चाहिए। एक और लोगों को डाउट होता है कि एंड्रॉइड में मिररिंग तो पॉसिबल है, बट क्या आईओएस की मिररिंग हो जाती है आराम से? तो दोनों ही प्रोजेक्टर में आराम से कर पाओगे, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। स्कूल, कॉलेज, ऑफिस, होम, किसी भी पर्पस के लिए इन दोनों में से कोई भी एक प्रोजेक्टर ऑफर कर दो। प्राइस मैंने आपको बता दी है। अभी भी कोई डाउट है प्लीज कॉमेंट।